Hello guys, welcome back to another video, जहां पर को आज मेरे पास सेकंड टेस्ट में हमारी टीम क्या हो सकती है उसके बारे में अपडेट है। कुछ प्लेयर्स इंजर्ड हो गए हैं उनके बारे में भी बात करेंगे, और सेकंड टेस्ट में भाई जो पिच है वो कैसी रहने वाली है इसके बारे में भी अपडेट है। तो आप लोगों को वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। और हाँ भाई, नए आए हो सब्सक्राइब कर देना, पुराने हो तो यार लाइक करने में कंजूसी मत करना मेरे भाई। लेकिन सबसे पहले मैं हैप्पी बर्थडे कहना चाहता हूं मिचेल स्टार्क को, जो इस बार I P L में सबसे ज्यादा पैसा लेके गया है। तो भाई पार्टी हार्ड यार उन पैसों से मेरे भाई। तो चलो सीधे मतलब यार आज की पहली अपडेट के बारे में बात करते हैं। आप लोगों ने I am sure अभी तक सुन लिया होगा कि यार सेकंड टेस्ट में बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं। मतलब कुछ चेंजेस तो हम लोग अपने से देखना चाह रहे थे, लाइक यार हम लोग गिल को टीम में नहीं देखना चाह रहे थे, लेकिन अब उस बंदे को मुझे लग रहा है कि यार खिलाना ही पड़ेगा, because यहां पर को इंजरी मतलब यार बहुत ज्यादा हो चुकी है। के एल राहुल मतलब यार इंजर्ड हो चुका है, उस बंदे का राइट क्वाड्रासिप्स मतलब यार कुछ उसमें प्रॉब्लम आ गई है मेरे ख्याल से, तो वो बंदा भी इंजर्ड है। जडेजा की कुछ मतलब यार हैमस्ट्रिंग वाली इंजरी हो गई है, तो वो बंदा भी सेकंड टेस्ट के लिए अवेलेबल नहीं है। तो रोहित शर्मा के लिए मुश्किल है यार अब बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाली है। I mean देखो पहला टेस्ट मैच जितने गंदे तरीके से हम लोग आ रहे थे ना, I mean team का मोराल इस टाइम पे को डेफिनेटली डाउन होगा, और मुझे पता है उनका आगे का स्टेप क्या होने वाला है, वो लोग रैंक टर्नर बनाने वाले हैं, उसके बारे में आगे चल के बात करेंगे। लेकिन भाई देखो रविंद्र जडेजा बाहर हो चुके हैं, दूसरा मतलब यार के एल राहुल बाहर हो चुके हैं, उनके बदले किन किन बंदों को मौका मिला है। पहला बंदा जो मतलब यार डिजर्व करता था उसका नाम है सरफराज खान। फाइनली फाइनली सरफराज खान को मौका मिल चुका है भाई टेस्ट मैच में, लेकिन वो बंदा मतलब यार प्लेइंग इलेवन में डेफिनेटली नहीं होने वाला है। रजत पाटीदार को यहां पर को मौका मिलेगा, क्यों अभी मैं आपको बताता हूं। लेकिन यह सरफराज खान को सेकंड टेस्ट के लिए मौका मिल चुका है। दूसरा बंदा जिसे यहां पर को मौका मिला है उसका नाम है सौरभ कुमार। ये बंदा मतलब यार बॉलर है, तो बॉलिंग वाली कैटेगरी में भी एक बंदे को मतलब यार मौका मिला है। और रविंद्र जडेजा बाहर हुए तो डेफिनेटली हमें एक ऑलराउंडर की जरूरत थी, तो वॉशिंगटन सुंदर यहां पर को मतलब यार टीम में ऐड किए जा चुके हैं। अब हम लोग देखते हैं कि यार हमारी जो मतलब यार सेकंड टेस्ट है ना उसकी प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, because अब जो मैं प्लेइंग इलेवन बनाने वाला हूं ना मुझे लग रहा है बहुत ही ज्यादा मतलब यार वीक टाइप की है। शायद मतलब यार यहां पर कोई इंग्लैंड इस टाइम पे को मेरे ख्याल से यार ड्राइविंग सीट में होने वाली है। देखो प्लेइंग इलेवन में यार ओपनर तो वही रहने वाले हैं, रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल दोनों के दोनों ओपनिंग करने वाले हैं। तीसरे नंबर पे अब आपको गिल एक बार फिर से देखने को मिलेगा। वैसे ही मतलब यार इंडिकेशन लग रहे थे कि गिल खेलेगा करके, because जिस तरह से अनिल कुंबले ने अपना स्टेटमेंट दिया था या फिर जितने भी मतलब यार वो क्रिकेट एक्सपर्ट होते ना, जिस तरह से अपने अपने ओपिनियन दे रहे थे, लग रहा था भाई कि गिल को सेकंड टेस्ट में मौका मिलेगा ही नहीं, सुधरने वाले हैं भाई ये लोग। अब गिल यहां पर को आके अगर अच्छा खेल देता है तो वो काइंड ऑफ मतलब यार फिर से पक्का हो जाएगा, जो कि ऑब्वियसली यार बी सी सी आई चाहती है। लेकिन देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस कर रहा है। अब मैं तो मतलब यार अगर खेल रहा है तो डेफिनेटली सपोर्ट करूंगा यार, तो गिल से यही अपेक्षाएं हैं भाई, मौका मिल रहा है तो यार खोना मत इस अपॉर्चुनिटी को, because ये बंदा बाहर नहीं होगा सिंस यार अब के एल राहुल भी नहीं है तो, क्योंकि यार इनएक्सपीरियंस आपको नहीं चाहिए भाई इतना ज्यादा टीम में। अगर के एल राहुल खेल रहा होता ना तब मैं आप लोगों से बोलता कि यार जो गिल है वो मतलब यार बाहर किया जा सकता था, लेकिन सिंस अब के एल राहुल नहीं है तो भाई गिल डेफिनेटली नंबर तीन के स्पॉट पे खेलने वाला है। चौथे नंबर पे यहां पर को मैं रख रहा हूं यार रजत पाटीदार को। के एल राहुल का जो रिप्लेसमेंट है टीम में, मुझे लग रहा है कि यार रजत पाटीदार होगा। सरफराज खान को लिया गया है बट यार वो बंदा मतलब यार सेकंड चॉइस था, पहली चॉइस इनका रजत पाटीदार था, वो बंदा पहले से ही मतलब यार टीम में। I don't think यार यहां पर को सरफराज खान को प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा, अगर मिल गया तो काइंड ऑफ सरप्राइज होगी। और मतलब यार न्यूज भी यही निकल के आ रही है कि जो रजत पाटीदार है मतलब यार अपना जो डेब्यू है टेस्ट में करने वाला है करके सेकंड टेस्ट में।
देखते हैं सही होता है नहीं होता है, लेकिन लॉजिकली भाई रजत पाटीदार ही दिख रहा है मेरे को तो। तो रजत पाटीदार नंबर फोर में हो गया। नंबर फाइव में ऑब्वियसली श्रेयस अय्यर होने वाला है। बहुत से लोग श्रेयस अय्यर को भी टीम से बाहर चाहते थे, लेकिन भाई उसका अभी गिल जैसा हाल नहीं हो रखा है। वो बंदा अभी भी मतलब यार थोड़ा सा पॉजिटिव है, मतलब यार उसको लेके अभी भी शायद टीम मैनेजमेंट थोड़ा सा पॉजिटिव है, तो मुझे नहीं लग रहा श्रेयस अय्यर अभी कहीं जाने वाला है। मे बी सेकंड टेस्ट में अगर उसका परफॉर्मेंस नहीं आया तो क्या पता मतलब यार मिरेकल टाइप का हो जाए और यार कोई दूसरा बंदा आके उसे रिप्लेस कर दे। But I think Shreyas Iyer अभी के लिए सेफ है शायद। हाँ, फिर के एस भरत मेरे ख्याल से विकेट कीपर के रूप में खेलने वाला है। ऑल्दो मेरे ख्याल से ध्रुव जुरेल की तरफ भी टीम इंडिया जा सकती है, लेकिन सिंस उस बंदे ने रन बनाए थे, कीपिंग भी ठीक ठाक की थी, मुझे नहीं लग रहा वहां पर कोई चेंज होगा। अब जडेजा नहीं है तो भाई किसे खिलाए भाई, बहुत सारे ऑप्शन है। कुलदीप यादव को खिलाते हो तो वो बंदा बैटिंग नहीं कर सकता है भाई, मुझे चाहिए डीप बैटिंग, मुझे अपनी टीम पे बिल्कुल भरोसा नहीं है। सही बताऊं हमारी बैटिंग लाइनअप बहुत ही ज्यादा बेकार है, बीच में अब इनएक्सपीरियंस भी आ गया है। I know Rajat Patidar मतलब यार बहुत कमाल का प्लेयर है, लेकिन स्टिल भाई श्रेयस अय्यर फॉर्म में नहीं है, रजत पाटीदार नया नया आ गया, गिल फॉर्म में नहीं है, तो आप अपने मिडल ऑर्डर पे बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते हो। आपको डीप बैटिंग चाहिए। अक्षर पटेल तो होगा ही होगा, अब आपको यहां पर को वॉशिंगटन सुंदर को भी लाना पड़ेगा जो कि एक ऑफ स्पिनर है और अश्विन भी एक ऑफ स्पिनर है, तो मतलब यार वैरायटी तो अब खत्म हो चुकी है मेरे ख्याल से। खैर पहले भी कौन सी थी, अक्षर और जडेजा दोनों लेफ्ट आर्म थे, तो वो भी तो मतलब यार सेम सेम ही था, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मुझे मतलब यार डीप बैटिंग चाहिए, तो मैं जा रहा हूं वॉशिंगटन सुंदर के साथ। फिर रविचंद्रन अश्विन होंगे, उसके बाद यार बुमराह होगा, और लास्ट वाला जो मतलब यार बॉलर होगा ना, अब देखो रैंक टर्नर होती है तो आप मतलब यार यहां पर को कुलदीप यादव के साथ जा सकते हो। अगर रैंक टर्नर नहीं है तो मेरे ख्याल से यार सिराज को यहां पर को खिलाना चाहिए, because चार जो स्पिनर है ना भाई, इन चारों में से एक ना एक बंदा तो डेफिनेटली अंडर यूज होने वाला है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि चार के चार मतलब यार प्रॉपरली यूज किए जाएंगे। आप लोगों ने फर्स्ट टेस्ट में देखा होगा अक्षर पटेल को कितना ज्यादा मतलब यार बॉलिंग नहीं कराई गई, तो वही चार स्पिनर खेलेंगे तो डेफिनेटली एक से तो मतलब यार बहुत ही ना के बराबर बॉलिंग होगी, तो इतने स्पिनर खिलाने का भी फायदा नहीं है। एक ऑप्शन मतलब यार अपना थोड़ा सा अलग रखो। मे बी अगर आप सिराज के साथ नहीं जाना चाहते हो तो सौरभ कुमार को मौका दे दो, वो भी मतलब यार थोड़ा इंप्रेसिव है, यही सुनने में आ रहा था, लेकिन मिलेगा नहीं मौका उसे, सिराज ही खेलेगा। तो मेरे हिसाब से शायद सिराज के साथ जाना चाहिए, चार चार स्पिनर खिलाने का कोई वो नहीं है, मत नहीं है मेरे ख्याल से। अब आज की जो आखिरी अपडेट है वो है पिच को लेके। जैसा कि मैं आप लोगों से बोल रहा था, पैनिक बटन दब चुका है भाई। अगर पैनिक बटन दब जाता है ना, टीम इंडिया के मन में सिर्फ एक ही चीज आती है और उसका नाम है rank turner, rank turner, rank turner. भाई रैंक टर्नर बनाने वाले हैं ये लोग वाइजैग में। तो वाइजैग में न्यूज यही आ रही है कि रैंक टर्नर बनाने वाले हैं, पहली बॉल से बॉल ऐसी घूमती हुई दिखेगी, जैसे कि आप लोग बोल रहे थे ना एम एस धोनी के खेत में खेलेंगे करके, कुछ वैसा ही वाला सिनारियो देखने को मिलने वाला है। और I think it will be a very very bad decision. ये जो चीज है ना, मतलब यार ये जो पिच को लेके होता है ना भाई, मुझे बड़ा बेकार लगता है यार। मुझे ऐसा लगता है ना टीम इंडिया को मतलब यार नॉर्मल पिच के साथ जाना चाहिए, जो हमारे बॉलर्स होते हैं ना भाई उन पे भरोसा दिखाना चाहिए यार। लाइक मतलब सिराज देखो पहले टेस्ट मैच में कितना ज्यादा मतलब यार बेकार टाइप का लग रहा था, कुछ नहीं हो रहा था उस बंदे से, ना उस बंदे को बॉलिंग कराई। अगर नॉर्मल पिच होगी तो हमारे बॉलर्स भी गेम में रहेंगे भाई। हम लोग क्या सोचते हैं बताए कि रैंक टर्नर बना दिए, हमारे पास बहुत ही ज्यादा कमाल के स्पिनर हैं, नहीं भाई, अपोजिशन को देखो, उनके बल्लेबाज स्पिन उतना अच्छा खेल जा रहे हैं, उनके पास जो रूट जैसा बॉलर हो, पार्ट टाइमर मतलब यार बहुत कमाल की बॉलिंग करा के जा रहा है। अब तो वो जो बशीर है जिसको वीजा नहीं मिला था उस टाइम पे को शायद वीजा का प्रॉब्लम हुआ था मेरे ख्याल से, अब वो बंदा जो मेन स्पिनर है वो भी मेरे ख्याल से टीम में आने वाला है, तो भाई वो भी इक्वली मतलब यार केपेबल है। तो मेरे ख्याल से यार नॉर्मल पिच की तरफ जाना चाहिए था, लेकिन रूमर यही है वाइजैग में आपको मतलब यार रैंक टर्नर देखने को मिलने वाली है, तो देखते हैं वही। लेकिन यार इंडिया वर्सेस इंग्लैंड हो तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रहा, वो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया से ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे ये वाले मैचेस लग रहे हैं पता है। तो हम लोग मैच जीत के सीरीज में वापसी कर ले, यही मैं होप करता हूं। तो यार आज की वीडियो बस इतनी है, लेकिन भाई जाने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में लिंक है, वहां पर कुछ आके आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। मीम्स देता हूं, अपडेट देता हूं, वहां पर को हम लोग डिस्कशन भी करते हैं मेरे भाई। तो जाओ यार टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो। तो यार आज की वीडियो बस इतनी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में भाई।